नमस्कार सभी को, कैसे हो मेरे भाई और बहनों। स्वागत है आपका उत्तराखंड EXAM HUB में। दोस्तों उम्मीद है आप लोगों की पढ़ाई अच्छी चल रही होगी और आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हमारे परीक्षावाणी के पाँच चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि हमारी एक चौथाई परीक्षावाणी ख़त्म हो चुकी है और अभी आठ ही दिन हुए हैं। तो आज जो हम चैप्टर पढ़ने वाले हैं उसका नाम है खनिज संपदा। मतलब हम उसमें मिनरल्स के बारे में पढ़ेंगे, कहाँ से क्या निकलता है उत्तराखंड से। हम अभी भारत की बात नहीं कर रहे हैं, परीक्षावाणी में सिर्फ उत्तराखंड का है। जब हम जियोग्राफी पढ़ेंगे, जियोग्राफी की पूरी सीरीज चलेगी, तो तब मैं आपको बताऊंगा ये सब चीज़ें भारत के परिप्रेक्ष्य में। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। बात करते हैं सबसे पहले कि किस श्रेणी की हमारे यहाँ पे खनिज संपदा पाई जाती है। तो मध्यम श्रेणी की पाई जाती है। क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है, मध्यम श्रेणी, उच्च श्रेणी और निम्न श्रेणी, या इनमें से कोई नहीं, या ये सभी। <clears throat> तो मध्यम श्रेणी की हमारे यहाँ खनिज संपदा पाई जाती है। बात करते हैं चूना पत्थर की। तो ये कहाँ कहाँ से मिलता है पहले तो वो देख लीजिए, देहरादून और मसूरी, और सुपीरियर क्वालिटी का पीपलकोटी, चमोली और रुद्रप्रयाग से। ठीक है, ये मेन मेन है, क्या आपको याद रखने हैं, देहरादून, मसूरी, पीपलकोटी और रुद्रप्रयाग। सुपीरियर क्वालिटी यानी कि सबसे सर्वोत्तम क्वालिटी के कहाँ से मिलते हैं, पीपलकोटी, चमोली और रुद्रप्रयाग से। अब इनके अंदर पढ़ते हैं। देहरादून में कहाँ से मिलते हैं, तो मंदारम और बाराकोट। बाराकोट कहाँ है, कालसी के पास है। देहरादून के मंदारम और बाराकोट से हमें क्या मिलता है, चूना पत्थर मिलता है। लेकिन जो मसूरी का चूना पत्थर है वो उसकी क्वालिटी क्या है कि वो क्रीम रंग का है, जैसा हमारा स्किन कलर होता है उस कलर का है। अब जो हम सर्वोत्तम क्वालिटी की बात कर रहे हैं पीपलकोटी, चमोली और रुद्रप्रयाग की, तो वहाँ से चूना और डोलोमाइट मिलता है। ये दोनों भी मिलते हैं वहाँ से, डोलोमाइट भी मिलता है साथ में, डोलोमाइट भी सुपीरियर क्वालिटी का मिलता है। और इससे अलग कौन सी जगह है जहाँ पे चूना पत्थर पाया जाता है, तो टिहरी, पौड़ी। ठीक है, ये दो जगह है। टिहरी में अगर और डीप आपको जाना है तो लोरानी, आगरा खाल, यहाँ से अदरक भी बहुत ज़्यादा मिलता है, नागिनी और नरेंद्र नगर, नरेंद्र नगर आप सबको पता ही है। और पौड़ी में ऊखीमठ, पिंडर, अलकनंदा और लोहाघाट। सॉरी ये मेरी चलिए संगमरमर। संगमरमर कहाँ कहाँ से मिलता है, तो देहरादून और टिहरी से मिलता है, और चमोली की अलकनंदा और विरही गंगा घाटियों से मिलता है। मतलब ये पहले मिलता था, ये अब नहीं मिलता है। अलकनंदा और विरही गंगा घाटियों में अब नहीं मिलता है, पहले मिलता था। और अभी कहाँ से मिलता है, देहरादून के मसूरी से और टिहरी से।
ठीक है। मैग्नेसाइट कुमाऊं में कहाँ से मिलता है और गढ़वाल में कहाँ से मिलता है हम वो पढ़ेंगे। कुमाऊं में अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ और बागेश्वर, ठीक है, और गढ़वाल में सिर्फ चमोली। अब ये बहुत ज़रूरी हो जाता है, इसको स्टार कर लीजिए कि पिथौरागढ़ के चंडाक क्षेत्र से ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए, मैं इसलिए आपको स्टार करा रहा हूँ। पिथौरागढ़ के चंडाक से मिलता है, अल्मोड़ा के झिरोली से मिलता है, ये दो तो रट लीजिए। उसके अलावा बागेश्वर तो आपको पता ही है, और चमोली में जोशीमठ, तपोवन, पोखरी, मंदाकिनी घाटी और पिंडर घाटी और देवलधार, इन जगहों से चमोली से मिलता है। कहाँ कहाँ? जोशीमठ, तपोवन, पोखरी, मंदाकिनी घाटी, पिंडर घाटी और देवलधार। इसका प्रयोग कहाँ होता है मैग्नेसाइट का? तो आयरन में होता है, लोहे में होता है, सीमेंट में इसका यूज़ होता है। जो हमारी ताप रोधी जो ईंटें होती हैं, जो भट्टे में लगती हैं, उनमें होता है, ठीक है। सोप स्टोन या टाल्क, टाल्क पाउडर आपने लगाया होगा, टाल्क पाउडर, टेलकम पाउडर जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो वो कहाँ से मिलता है? चमोली, पिथौरागढ़, बागेश्वर और अल्मोड़ा से। और ये क्यों यूज़ होता है? ज़्यादातर क्वेश्चन इसका ये आता है कि क्यों यूज़ होता है, तो ये सौंदर्य प्रसाधन में होता है, यानी कि जो हमारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स होते हैं उसमें। खड़िया या चौक, ये कहाँ कहाँ से मिलता है हमारा? देहरादून, टिहरी, पौड़ी, चमोली और नैनीताल। यानी कि हमारे गढ़वाल के चार जिलों में से और कुमाऊं के एक जिला सिर्फ नैनीताल। कौन से चार जिले? देहरादून, टिहरी, पौड़ी और चमोली, ठीक है। देहरादून यहाँ हो गया, टिहरी यहाँ पे हो गया, पौड़ी यहाँ पे हो गया इसके बराबर में, और चमोली यहाँ पे हो गया, ठीक है। नैनीताल इधर है, वहाँ पे हमारा क्या मिलता है? चौक या खड़िया। रंगार गांव या रीरा गांव जिसको बोलते हैं, वो सो सोंग नदी पे है जो टिहरी में पड़ता है, वहाँ से भी ये मिलता है। क्या? चौक और खड़िया। और देहरादून में महागांव और कियारकुली जो मसूरी के पास पड़ता है, वहाँ से मिलता है। ऋषिकेश में नीट गांव और सोत नाला, वहाँ से चौक या खड़िया मिलती है। आगे बढ़ते हैं। Rock phosphate, rock face rock phosphate हमारा कहाँ से मिलता है? देहरादून, टिहरी और नैनीताल। देहरादून, टिहरी और नैनीताल। यानी कि ऐसा समझिए कि हमने चौक खड़िया में से सिर्फ पौड़ी और चमोली को क्या कर दिया है? डिलीट कर दिया है, बाकी सब सेम है। तो रॉक फॉस्फेट यहाँ से मिलता है, ठीक है। अब इसको आगे अगर हम बढ़ाना चाहें तो कैसे बढ़ा सकते हैं? देखिए, रॉक फॉस्फेट हमने याद कर लिया, देहरादून, टिहरी और नैनीताल। जब बात डोलोमाइट की आएगा तो देहरादून, टिहरी सेम रहेंगे ये वाले, और नैनीताल की जगह पिथौरागढ़ आ जाएगा, ये हटके ऊपर चला जाएगा। जब बात आएगी सेल खड़ी की, ये दोनों सेम रहेंगे और पिथौरागढ़ से हटके क्या हो जाएगा, यहाँ पे पौड़ी आ जाएगा। तो बस इतना सा आपको याद रखना है, अगर आप मैपिंग करके चलोगे तो बहुत ईजी हो जाएंगी चीज़ें। देखिए चौक खड़िया में क्या था, <clears throat> देहरादून, टिहरी, पौड़ी और नैनीताल और साथ में चमोली। जब बात आई रॉक फॉस्फेट की तो हमने इसमें से क्या डिलीट किया, पौड़ी और पिथौरागढ़ को। क्या बचा हमारा, देहरादून, टिहरी और नैनीताल। बात आई डोलोमाइट की तो नैनीताल हटा के हमने पिथौरागढ़ लगा दिया। बात आई सेलखड़ी की तो पिथौरागढ़ हटा के हमने पौड़ी लगा दिया, ठीक है। फॉस्फोराइट, इसमें टिहरी और देहरादून है, इसमें हमने सब हटा दिया, ये भी, ये भी, ये भी, सिर्फ टिहरी और देहरादून, ठीक है। चीज़ों को अगर आप विजुअली देखोगे तो बहुत इजी लगने लगेंगे, ठीक है। तो आप ऐसे पढ़िए, अगर हेल्प हो तो बताइएगा। गंधक या माक्षिक, गंधक जैसे कि हमारे गंधक युक्त हमारे सहस्त्र जो सहस्त्रधारा फॉल है, सहस्त्रधारा झरना है देहरादून में, तो वहाँ पे भी उसमें गंधक पाई जाती है। गंधक क्या करता है, एक तो ये जिसको चर्म रोग होता है, मतलब स्किन डिजीज़ होती है, तो अगर वो उसमें नहा ले या उसको पी ले तो उसके जो है चर्म रोग वो ख़त्म हो जाते हैं। तो हमारे सहस्त्रधारा फॉल देहरादून में पाया जाता है और उन्नीस सौ सत्तावन में सबसे पहले ये रूपगंगा घाटी में सुदोला गांव में पाया गया था, ठीक है। बैराइट्स, ये दे, सिर्फ देहरादून में पाया जाता है, पूरे उत्तराखंड में। एस्बेस्टोस, यह ऊखीमठ, पौड़ी के कांधेरा और अल्मोड़ा में पाया जाता है। क्या बोला मैंने, ऊखीमठ, पौड़ी के कांधेरा और अल्मोड़ा में। जिप्सम की बात करते हैं, ये देहरादून में पाया जाता है, टिहरी में पाया जाता है, पौड़ी, नैनीताल और अल्मोड़ा, ठीक है। ये मैप तो आप याद रख लीजिए जो मैंने बताया था आपको। क्या बताया, देहरादून में पाया जाता है, टिहरी में पाया जाता है, पौड़ी में पाया जाता है, नैनीताल में पाया जाता है और इसके ऊपर अल्मोड़ा बना लीजिए। देखिए सेम ही है ना, सेम मैप है। देहरादून, यहाँ से टिहरी, यहाँ से पौड़ी, यहाँ से नैनीताल, इसमें क्या जोड़ना है सिर्फ आपको, अल्मोड़ा, ठीक है। टिहरी के धपीला क्षेत्र या कियारकुली से जिप्सम मिलता है। पौड़ी की खरारी घाटी, खेरा, लक्ष्मण झूला, लक्ष्मण झूला पौड़ी, पौड़ी में बढ़ता है, ठीक है, क्योंकि वो हमारा जो ऋषिकेश है वो दो भागों में बटा हुआ है, एक देहरादून और एक पौड़ी में। मधुधानी और नरेंद्र गिन, ये नरेंद्र नगर नहीं है, नरेंद्र गिन है ये। नैनीताल में खुरपाताल, नैनीताल और मझरिया, इतना आपको याद रखना है। आयरन यानी कि लोह, ये हमारा कहाँ से मिलता है, नैनीताल, अल्मोड़ा, पौड़ी और टिहरी। नैनीताल, अल्मोड़ा, पौड़ी और इसके ऊपर टिहरी, ठीक है, हमारा यहाँ से मिलता है। नैनीताल के काला ढूंगी और रामगढ़ से मिलता है। और यहाँ से किस तरीके का हमारा लोह मिलता है, हेमेटाइट और मैग्नेसाइट प्रकार का।
और इसके अलावा दूधातोली में भी मिलता है, ठीक है, ज़्यादा मात्रा में नहीं मिलता बट मिलता है। कोपर यानी कि तांबा हमारा कहाँ मिलता है ये तांबा? चमोली, सॉरी चमोली, टिहरी, पौड़ी, अल्मोड़ा और बागेश्वर। चमोली, टिहरी, पौड़ी, अल्मोड़ा और बागेश्वर, ठीक है। चमोली कहाँ मिलता है? नागनाथ पोखरी, धमैथी, धनपुर और मोहना खाल में। कहाँ कहाँ? नागनाथ पोखरी, धमैथी, धनपुर और मोहना खाल में। टिहरी की भागीरथी घाटी में, भिलंगना घाटी मत कर देना, कंफ्यूजिंग आता है ऑप्शन जब वो आयोग बनाता है क्वेश्चन तो उसमें भिलंगना घाटी ज़रूर देता है क्योंकि वहाँ पे वो फेमस है, लेकिन टिहरी की भागीरथी घाटी में तांबा मिलता है। पौड़ी में धनपुर डोबरी, देखिए धनपुर कहाँ है? चमोली में, और धनपुर डोबरी कहाँ है? पौड़ी में, ठीक है। अल्मोड़ा, अल्मोड़ा के झिरोली के फुलमती पहाड़ी पे मिलता है। बागेश्वर में थैलीपाटन मिलता है, इसको याद कर लीजिएगा क्योंकि बागेश्वर बहुत टाइम बाद दिखा है, मतलब बहुत कम खनिज मिलते हैं यहाँ से, तो इसको याद रखना। सिलिका सैंड्स या जिसको सीसा भी बोलते हैं, ये हमारा पिथौरागढ़, अल्मोड़ा और देहरादून से मिलता है। पिथौरागढ़, अल्मोड़ा और देहरादून, ठीक है। पिथौरागढ़ के चंडाक, देवलगढ़, ये हमारे बावन गढ़ों में से एक गढ़ था देवलगढ़, जहाँ पे अजय पाल ने क्या की थी? राजधानी स्थानांतरित की थी 1512 में, आपको याद होगा। पहली कहाँ थी? चांदपुर गढ़ी थी, और फिर 1517 में श्रीनगर कर दी थी। खैर वहाँ पे नहीं जाते, वो हिस्ट्री का पार्ट है। तो पिथौरागढ़ के चंडाक, देवलगढ़, रालम और भैंसवाल, यहाँ से सीसा मिलता है। अल्मोड़ा के राई, चीनापानी, पट्टी खराही और विलोन से। आप बोलोगे कि ये इतने सारे मतलब ज़िले तो याद हो जाएंगे, लेकिन उनके अंदर के स्थान कैसे याद होंगे, अंदर के क्षेत्र कैसे याद होंगे? नहीं होंगे। हम्म, मैं ही बोल रहा हूँ नहीं होंगे जब तक आप उसको 3 या 4 बार नहीं पढ़ोगे, ठीक है। देहरादून, देहरादून के कुमा बुरेला और मुधोला ग्राम से सीसा मिलता है। ग्रेफाइट, ग्रेफाइट कहाँ से मिलता है? अल्मोड़ा, पौड़ी, दक्षिण पूर्वी नैनीताल और देहरादून। एक बार इसको समझते हैं। ग्रेफाइट कहाँ से मिलता है? अल्मोड़ा, पौड़ी, नैनीताल और देहरादून, ठीक है, यहाँ से मिलता है ग्रेफाइट। और नैनीताल के भी दक्षिण पूर्व यानी कि इस एरिया में, ठीक है। बेस मेटल्स, इनको बेस मेटल्स ही बोला जाता है। ये सेम अल्मोड़ा, पौड़ी, दक्षिण पूर्वी नैनीताल, देहरादून और इसके अलावा चमोली, टिहरी और पिथौरागढ़, ठीक है। इसमें तीन जि, ये ज़िले हैं जो ऐड हो जाएंगे। पीथर या पाटल किसको बोलते हैं? जो हमारे पत्थर होते हैं एक तरीके के, तो वो सिर्फ अल्मोड़ा से पाए जाते हैं। सोना कहाँ से मिलता है या मिलता था? तो शारदा और रामगंगा, अलकनंदा और पिंडर, इन नदी घाटियों से सोना मिलता है या मिलता था, क्योंकि अब बहुत कम मात्रा में मिलता है तो उसको नेगलेक्ट ही समझो आप। चांदी, चांदी सिर्फ अल्मोड़ा से मिलती है। टिन सिर्फ चमोली से मिलता है। यूरेनियम जो हमारा परमाणु बम में यूज़ होता है वो टिहरी गढ़वाल से मिलता है। अब देखते हैं राज्य खनन नीति कब लागू हुई, 2001 में। और ये पूरी तरीके से मतलब इसका डेट अगर देखी जाए तो 4 अप्रैल 2001 इसकी जो खनन नीति की लागू तिथि है वो है 4 अप्रैल 2001। वन क्षेत्र में जो खनन होता है वो किसके अंडर होता है? वो उत्तरांचल वन विकास निगम के अंडर होता है, यानी कि यू वी वी एन. और इसको अगर हम इंग्लिश में बोलें तो उत्तरांचल फॉरेस्ट डेवलपमेंट निगम को क्या बोलते हैं? कॉरपोरेशन, सॉरी हाँ ठीक है, यू एफ डी सी। अन्य क्षेत्र में जो खनन होता है वो जी एम वी एन और के एम वी एन की सहायता से होता है, यानी कि गढ़वाल मंडल विकास निगम और कुमाऊं मंडल विकास निगम की सहायता से। खनिज निधि, खनिज निधि क्या है कि 5% तो मुख्य खनिज होना चाहिए जो हमने पढ़े, और 5% उप खनिज होना चाहिए जो उसके अंडर आते हैं, जैसे आयरन के अंदर आता है हेमेटाइट, मैग्नेसाइट। तो इस तरीके से हमारे ये चैप्टर भी क्या हुआ, कंप्लीट हुआ। तो दोस्तों हमारा, हमारे 6 चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। अब आप पेस देखना किस तरीके से चलेगी, क्योंकि जो मेरे बड़े चैप्टर बचे हैं वो सिर्फ 4 या 3 हमारे बड़े चैप्टर बचे हैं। उसके अलावा हमारे मतलब आधे आधे घंटे के चैप्टर हैं, आप उनमें बिल्कुल निश्चिंत रहिए। हमारे 30 दिनों का ये जो महाकुंभ है इसमें हम पूरी pariksha vani उठा के एक साइड रख देंगे। ये मैं आपको पहली वीडियो से बोलता आ रहा हूँ और अभी भी बोल रहा हूँ, तो विश्वास बनाए रखिए, पढ़िए, स्वस्थ रहिए और चलिए मिलते हैं जल्दी। जय हिंद।